Israel Hamas युद्ध के बीच उत्तरी इजराइल हर घड़ी हवाई हमलों की आग में जल रहा है। इस पूरे इलाके में hezbollah का खौफ इस कदर पसरा है कि जो बचे कुचे इजरायली सेटलर्स यहां बसे हैं वो भी अब पलायन करने को मजबूर हैं। hezbollah अपने रॉकेट, ड्रोन और मिसाइल हमलों से उत्तरी इजराइल को हर पल दहला रहा है। इजरायली सेना ने hezbollah को कई बार सीधे युद्ध की चेतावनी दी है, लेकिन उसके बावजूद hezbollah टस से मस नहीं हुआ है, बल्कि वो उत्तरी बॉर्डर पर इजराइल की पकड़ को ढीला करने के लिए और ज्यादा हावी हो चुका है। और अब इसी कड़ी में hezbollah ने इजराइल पर एक बेहद ही भयानक हमला किया है। दरअसल hezbollah की ड्रोन फोर्स ने तबारिया लेक के उत्तर पश्चिम में अमाद बेस पर ड्रोन का एक जत्था फायर किया। IDF का ये सैन्य अड्डा लेबनान बॉर्डर से करीब 18.5 किलोमीटर दूर है, जहां से इजरायली सेना पीछे हटी है। इसके अलावा ये बेस नॉर्दर्न कमांड की रिजर्व का हेडक्वार्टर भी है। साथ ही यहां पर IDF की 91वीं रिजर्व डिवीजन का ठिकाना भी है। बड़ी बात यह है कि hezbollah का यह हमला कितना भीषण था, इस बात की पुष्टि अब इजरायली मीडिया ने भी कर दी है। इजरायली मीडिया के मुताबिक hezbollah का एक ड्रोन तो इजरायल के कम से कम 20 किलोमीटर भीतर तक चला आया और 15 मिनट तक इजरायल के हवाई क्षेत्र में मंडराता रहा। यहां तक कि इजरायल का एयर डिफेंस सिस्टम भी इसे इंटरसेप्ट नहीं कर पाया। हालांकि जब यह ड्रोन हमला कर रहा था उस वक्त hezbollah ने नेवेजीव में इजरायल की 282वीं आर्टिलरी ब्रिगेड की 411वीं बटालियन पर भी गोला बारूद फायर किया था। आपको बता दें कि इस सैन्य अड्डे पर IDF की आर्टिलरी ब्रिगेड का कमांड हेडक्वार्टर है। साथ ही मौजूदा समय में यहां पर गोलानी ब्रिगेड भी तैनात है। लेकिन हैरान करने वाली बात यह है कि hezbollah ने एक साथ दो ऐसे सैन्य अड्डों पर हमला किया है जिनके बीच की दूरी करीब 20 किलोमीटर है। और इस हमले के अलावा भी hezbollah ने IDF के अल रामथा सैन्य अड्डे पर हमला कर दिया। hezbollah का कहना है कि उसने यहां पर IDF के जासूसी उपकरणों को तबाह कर दिया है। और इस हमले के ठीक बाद hezbollah ने जल अल आलम साइट पर एक आत्मघाती ड्रोन से हमला किया, जिसका वीडियो फुटेज भी hezbollah ने जारी किया है।
लेकिन इन हमलों के बीच इस इलाके में रहने वाले इजरायलियों का सबसे ज्यादा बुरा हाल है। यहां रहने वाले लाखों सेटलर्स हर घड़ी hezbollah के हमलों के खौफ में जी रहे हैं। साल 2023 की एक रिपोर्ट के मुताबिक उत्तरी इजराइल में करीब 15,30,000 लोगों की आबादी रहती थी, लेकिन युद्ध शुरू होने के बाद करीब 2 लाख लोग अपने घरों से विस्थापित हुए हैं। इसको लेकर hezbollah के deputy secretary general Sheikh Naim Qassem ने भी इजराइल को बड़ी चेतावनी दी है। उन्होंने अपने बयान में कहा कि हर दिन हम सुनते हैं कि इजराइल विस्थापितों की घर वापसी के लिए अपने हमलों का दायरा बढ़ाने की धमकी दे रहा है। हम उनसे कहते हैं कि अगर आप शरणार्थियों की संख्या बढ़ाना चाहते हैं तो आप युद्ध छेड़ सकते हैं। hezbollah के साथ एक नया युद्ध विस्थापित लोगों को वापस लाने में मदद नहीं करेगा, बल्कि उनकी संख्या में इजाफा करेगा। हम इजराइल को एक कड़ा जवाब देंगे और हमारे खिलाफ युद्ध शुरू होने की स्थिति में युद्ध के मैदान को नहीं छोड़ेंगे। और इस सब के बीच ये कहना बिल्कुल भी गलत नहीं होगा कि hezbollah इजराइल के आगे रत्ती भर भी झुकने को तैयार नहीं है, बल्कि वो लगातार इजराइल से कह रहा है कि अगर उसने युद्ध छेड़ा तो ये आग से खेलने के बराबर होगा।